हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। आज मैं बहुत ही सुंदर डोरमेट का डिज़ाइन लेके आई हूँ। इसे मैं दो कलर से बनाऊँगी। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है ये। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने सिलाई में एक गांठ लगा दिया है और अब हम किनारे से फंदे बढ़ाएँगे। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से किनारे से एक एक फंदे बढ़ाएँगे। दो फंदे हो गए हैं, फिर उसी तरीके से एक फंदा और बढ़ाएँगे। ये देखिए तीन फंदे हो गए हैं और उसी तरीके से फिर से फंदे बढ़ाएँगे। एक फंदे, दो, ये तीन और ये चार फंदे हो गए। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, चार फंदे हो गए हैं। एक फंदा और हम किनारे से बढ़ा लेंगे। ये दो फंदा हो गया। ओह, इसको हम खोल देंगे, गलती से बुना गया है। और इसी में हम काला कलर ऐड करेंगे बीच वाले फंदे में। दो फंदा इस किनारे, दो फंदा उस किनारे और बीच वाले फंदे में काला कलर ऐड कर लेंगे इस तरीके से। और दो फंदे हरे वाले से बुनेंगे। और फिर से उसी तरीके से सामने से एक फंदे बढ़ाएँगे। बहुत ही सुंदर और सरल डिजाइन है फ्रेंड्स इस डोरमेट का। आप ध्यान से देखिएगा, आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। एक फंदा बढ़ा लिया मैंने और ये भी फंदा हम बुन लेंगे। और अब हरे वाले को पीछे की साइड कर देंगे, काले वाले धागे को आगे की तरफ करके काला काले से बुनेंगे। ये देखिए इस तरीके से काले वाले धागे को पीछे की तरफ कर देंगे, हरे वाले धागे को आगे की तरफ करके हरा हरे से बुन लेंगे। और पीछे की साइड, चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे बुनाई करना है। फंदे हमें हर सिलाई में बढ़ाते ही जाना है। देखिए इसी तरीके से हर सिलाई में फंदा हम किनारे से बढ़ाते जाएंगे। और ये देखिए एक फंदा काले वाले के दोनों किनारे के हरे वाले फंदे, देखिए काले वाले से बुनेंगे, एक इधर से और काला काले से बुन लेंगे और एक हरा फिर से हम काले से बुन लेंगे। तीन फंदे हो गए और हरा हरे से बुनेंगे।
इसी तरीके से फ्रेंड्स हर बारी हम दो दो फंदे इस तरफ से उस तरफ से काले वाले से बुनते जाएंगे। और सामने की तरफ से आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा डिज़ाइन बनना शुरू हो गया है। और फिर से उसी तरीके से बुनाई करेंगे। देखिए फंदे हम बढ़ाते जाएंगे, मैं आपको बार बार बताऊंगी, किनारे से फंदे बढ़ाते जाएंगे। और ये देखिए दो फंदे हो गए हैं, तीन, और धागे को पीछे की तरफ कर देंगे, काले वाले धागे को आगे की तरफ करके काला काले से बुनेंगे और हरा हरे से बुनेंगे। और पीछे की साइड से काला वाला फंदा हम बढ़ाते जाएंगे। इसी तरीके से हमारा डिज़ाइन बनता जाएगा। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा हमारा ये डिज़ाइन। और ये देखिए फिर से उल्टे साइड हम आ गए हैं। एक फंदा इसी तरीके से बढ़ाकर बुनेंगे। और ये देखिए दो फंदे हो गए हैं और एक फंदा काले वाले के पहले बचा हुआ है, इसे हम काले वाले से बुनेंगे। एक फंदा इधर से, एक फंदा उधर से, दोनों तरफ से काले वाले से बढ़ाते जाएंगे। तीन फंदा हमारा काले वाले से हुआ था, इस बार हम पांच फंदे हो गए हमारे। और ये देखिए हरा वाला एक काले वाले से, और अब हरा हरे से बुनेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम बुनाई करते जाएंगे और हमारा डोरमेट बनता जाएगा। और फिर से हम सामने की साइड आ गए हैं, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से हमें बुनाई करना है, हरा हरे से, काला काले से, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया हुआ है। धागे को आगे पीछे करते जाएंगे और बुनाई करते जाएंगे। और फिर उल्टे साइड आ गए हैं। उसी तरीके से फ्रेंड्स देखिए दोनों तरफ से काले वाले से बढ़ाते जाएंगे, एक एक फंदे, एक फंदा इधर से, एक फंदा उधर से बुनाई करते जाएंगे। आपको कितना लंबा चौड़ा डोरमेट चाहिए आप उसके हिसाब से फंदे बढ़ाते जाएंगे और ये डोरमेट बड़ा होता जाएगा। और यहाँ पर देखिए काला काले से बुनेंगे और एक हरा लास्ट वाला देखिए इसे भी काले से बुनेंगे और हरा हरे से बुनेंगे। इसी तरीके से बुनाई करते जाएंगे। फ्रेंड्स मैं आपको छोटा ही डोरमेट बनाकर दिखा रही हूँ, आपको जितना भी बड़ा चाहिए आप फंदे बढ़ाते जाइए, बढ़ता जाएगा।
और इधर के तीन फंदे हैं, इधर दो। चलिए एक बार और हम फंदे बढ़ाकर बुनाई कर लेते हैं। और ये वाला फंदा काले वाले से बुनेंगे। और लास्ट का दो फंदा छोड़कर सारे फंदे काले वाले से बुन लेंगे। सामने की तरफ़ से मैं आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, सामने की तरफ़ से दोनों तरफ़ हरा वाला फंदा दो दो फंदा हो गया है। और अब हमें फंदे नहीं बढ़ाने हैं। पूरी सिलाई उल्टी बुनाई कर कर तैयार कर लेंगे। दो फंदे हरे वाले से और बाकी के फंदे काले वाले से बुनेंगे। लास्ट वाला दो फंदा हरे वाले से बुनकर फिर मैं आपको दिखाती हूँ। और अब उल्टे साइड से फंदे घटाएँगे। देखिए दो फंदे का एक फंदा करेंगे हरे वाले से। पहले मैंने फंदे बढ़ाया था, लेकिन अब हमें फंदे घटाने हैं। और आप देख सकते हैं इसी तरीके से फंदे घटाने हैं। और बाकी के फंदे काले वाले से बुनकर तैयार कर लेंगे। इसको खींच देंगे ताकि अच्छी तरह से होल ना आए बीच में से। और ये लास्ट का फंदा देखिए इस तरीके से दो का एक कर देंगे। स्टार्टिंग में भी दो का एक करना है और लास्ट में भी दो का एक करना है। इसी तरीके से हम फंदे घटाएँगे। और अब फिर से हम सामने की तरफ़ आ गए हैं। और सामने की तरफ़ से दो फंदा हरे वाले से बुनेंगे। एक और ये दो। और अब धागे को पीछे की तरफ़ कर देंगे। काले वाले धागे को आगे की तरफ़ करके काला वाला फंदा काले से बुनेंगे। अच्छी तरह से खींच देंगे धागे को। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। और ये नौ, दस, ग्यारह। और अब ये दो फंदे हम हरे वाले से बुनेंगे। हरे वाले धागे को आगे की तरफ़ करेंगे और काले वाले धागे को पीछे की तरफ़ कर देंगे। दो फंदे हरे वाले से बुनकर तैयार कर लेंगे। एक और ये दो।
फिर से चलिए उल्टे साइड चलते हैं। ये देखिए, और इस बार हमें दो का एक करेंगे उसी तरीके से, एक फंदा घटाएँगे और फिर से काले वाले का एक फंदा हरे वाले से बुन लेंगे। दो फंदा हो गया और बाकी के काले फंदे काले से ही बुनेंगे। और लास्ट में देखिए एक फंदा हमारा काला वाला छोड़ देंगे, इस फंदे को हरे वाले से बुनेंगे और दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। इसी तरीके से हम बुनाई करते जाएँगे, हमारा डोरमेट घटता जाएगा, घटाते जाएँगे फंदे को हम। और फिर से सामने की तरफ आ गए हैं। हरा वाला हरे से बुनेंगे और काला वाला काले से बुनेंगे और उल्टे साइड से उसी तरीके से फंदे घटाते जाएँगे। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारा लास्ट का पांच फंदा बचा हुआ है। चलिए इसको भी हम घटा देते हैं। सामने की तरफ से पहले हम इसे देखिए इस तरीके से हरा हरे से, काला काले से, हरा हरे से ऐसे ही बुन लेंगे। और उल्टे साइड से दो फंदे का एक फंदा करेंगे। हरे वाले से। एक फंदा हरे वाले से बुन लिया ऐसे ही और लास्ट में दो फंदे का एक फंदा कर दिया। ये देखिए तीन फंदे हमारे पास बचे हुए हैं। इसे ऐसे ही उल्टी बुनाई कर लेंगे ये सामने की तरफ से। एक, दो और ये तीन। और उल्टे साइड से फंदे घटाएंगे। ये देखिए दो का एक करेंगे हरे वाले से और फिर से दो का एक कर देंगे। और लास्ट वाले फंदे में हम गांठ लगा देंगे, धागे को काट देंगे और गांठ लगा देंगे इसी में। और फ्रेंड्स ये देखिए हमारा डोरमेट बनकर तैयार हो गया है। आपको कितना बड़ा डोरमेट चाहिए आप फंदे बढ़ाकर बना सकते हैं। फ्रेंड्स अगर मैं आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। राधे राधे फ्रेंड्स।